आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे फेसबुक के अंदर डिवाइस रिक्वेस्ट क्या होता है, फेसबुक पर डिवाइस रिक्वेस्ट login क्या होता है। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको सारी जानकारी बताऊंगा। यहाँ पे अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। तो यहाँ पे जैसे लिखा है डिवाइस रिक्वेस्ट, इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं तो इस तरीके से आता है login रिक्वेस्ट, यानी कि आप जो है अपने फेसबुक है उसको किसी दूसरे ऐप के अंदर या फिर किसी आ, मतलब फेसबुक के एप्लीकेशन के अंदर दूसरे फ़ोन के अंदर अगर यूज़ करते हैं, टीवी के अंदर अपना फेसबुक login करते हैं तो उस केस में आपको पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे एक कोड शो हो जाएगी, या फिर अपने आ, जो भी आप जहाँ पे भी login कर रहे हैं वहाँ पे एक कोड शो हो जाएगी और वो कोड यहाँ पे आपको डालनी है और उसके बाद यहाँ पे अप्रूव करना होता है। ठीक है, टू स्टेप वेरिफिकेशन की जैसे ये डिवाइस login रिक्वेस्ट काम करता है। अगर आपके फ़ोन में दूसरे फ़ोन में login नहीं हो पाता है तो वहाँ पे आपको एक कोड दी जाती है। जब तक आप उस कोड को अपने मेन फेसबुक एप्लीकेशन के अंदर यहाँ पर आकर इंटर कोड नहीं करते तब तक आपका जो login है वो सक्सेसफुली नहीं हो पाता है। तो अगर आपको कोड दिखाई देता है तो उसके बाद यहाँ पे आपको वो कोड इस टाइप से जो है लिख देना है और यहाँ पे अप्रूव बटन पर क्लिक करना है। अगर कोड सही रहेगा तो यहाँ पे सक्सेसफुली हो जाएगा, वरना इस तरीके से एरर आपके सामने शो हो जाएगी। तो अगर आपको वीडियो यहाँ पे समझ में आती है, अच्छी लगती है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।